हाय गाइस, मैं हूं मिशा और आप देख रहे हैं Gardening Zone. आज हम लगा रहे हैं potato यानी आलू का पौधा। आलू के पौधे लगाने के लिए कौन सी सॉइल यूज़ की जाती है, इसके लिए कौन सा मौसम बेस्ट है, ये सब शेयर करूंगी आज की वीडियो में। आलू उगाने के लिए पुराने आलू का इस्तेमाल करेंगे। आलू को 15 से 20 दिनों तक के लिए टोकरी में ऐसे ही रख दें। 15 से 20 दिनों के बाद आलू में इस तरह की आइस बन जाती हैं, कुछ इस तरह की हैं। आलू की आइस बनने के बाद ही आप इसको उगा सकते हैं। अब हम सॉइल मिक्स बनाने के लिए इस तरह का बाउल ले लेंगे। आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं। अब एक डिस्पोजेबल कप ले लेंगे, आप कोई सा भी ले सकते हैं। 3 कप भर कर गार्डन सॉइल डालेंगे, हाफ कप रिवर सैंड यानी रेत डालेंगे, हाफ कप काउ डंग यानी गोबर की खाद डालेंगे। काउ डंग की जगह पर आप पत्तों की खाद भी डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून नीम खली पाउडर जो फंगस से पौधे को बचाता है। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर मिक्स हो जाने पर एक पॉट ले लेंगे। आप कोई सा भी पॉट ले सकते हैं। पॉट में इस तरह के कुछ होल्स हैं, आपने इस तरह के कुछ स्टोन्स ले लेने हैं और होल्स पर इनको रख देना है ताकि हमारी सॉइल मिक्स बाहर ना निकले। आपने पॉट को 1 इंच या 2 इंच ऊपर से खाली रखना है। आलू की आइस को ऊपर की तरफ ही रखना है, इसको मिट्टी के अंदर नहीं दबाना। अब बाकी के आलू पर सॉइल की एक लेयर डाल देंगे। अब एक पानी की स्प्रे बोतल ले लेते हैं और इसे एक स्प्रे कर देते हैं
ताकि नमी बरकरार रह सके।
पॉट को किसी शेडी एरिया में रखना है जहां पर दिन की एक वक्त की धूप लग सके। तो फ्रेंड्स, 15 दिन हो चुके हैं और हमारा आलू का पौधा निकल आया है। आलू के पौधे को लगाने के लिए बेस्ट मौसम सितंबर से नवंबर तक का है। अब हम अपने पौधे को पानी दे देते हैं। एक आलू के पौधे से 5 से 6 आलू उगाए जा सकते हैं। मैंने एक आलू को पॉट में लगाया। ज़्यादा आलू चाहिए तो बोरी या प्लास्टिक की टोकरी का इस्तेमाल करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।